कि नमस्कार एब्रीवान और वेलकम बैट तो निरसक्षाना मैच्स क्लासिज आज मैं क्लास 10 का बहुत ही इंबोटन टॉपिक ले रहा हूं सबसे पहले दिमाग में आता है कि वाट इस दा मीनिंग और कोडिनेट्स का मतलब क्या होता है वाट इस दा मीनिंग फोरुटिस तो कॉर्णेट्स मेंटर्य इस दैट रहांच अच्वर्णि इस पूर्णिश कोडिनेट्स इस दा रहांग अपर लिया पी नौ धिस प्लीलिस कॉर्टशन प्लीं इस प्लें को हम बोलते हैं का इस बैस न प्लीड आपर लिया बहुत है और जब हम दो एक्सेज ड्रॉ करते हैं पर पैंटीकुलर टू इच अदर डिवाइट दप्लें इन्टू पॉर पाट्स इच पार्ट इस पॉर्ड कोईडरेंट नाओ सपोर मुझे पी पॉइंट की पोजिशन बतानी है तो जब भी हमें किसी पॉइंट की पोजिशन को लोकेट करना है तो हम डिर्क्लिट की फॉर्ट की पोजिशन नहीं कर सकते हैं उसके लिए हमें रेफ्रेस्ट लेना पडना पडता है तो हम ने क्या किया हमने एक्स एक्सेझ जौकी य एक्सेज ड्रॉख की इन ईप्र प्रेंडिकुलर तू एच अदर नाओ इस पॉइंट की लिए X की value क्या होगी तो वाट इस पॉइंट के लिए X कोणिट के value आ गई 3 और Y कोणिट के value क्या हो जाएगी 4 तो यहीं coordinates of this point P are 3,4 तो सवाल ही उठता है कि X,Y X की value क्या होती है The value of X tells the distance of the point from Y axis देखें पर एक्जामपल यह जो point है इस point के लिए X के value 3 हो गई तो यह point Y axis से कितनी दूरी पर है this is how much this is equal to 3 units तो X के value हमें बताती है distance of the point from Y axis और Y की value हमें बताती है distance of the point distance of the point from X axis उल्टा हो जाता है Y की value क्या है आपर 4 तो Y की value 4 का मतलब यह हुआ कि यह जो point है यह X axis से कितनी दूरी पर है इतनी दूरी पर है this is equal to how much 4 units तो कहने का मतलब यह है the value of X tells the distance of the point from Y axis and the value of Y tells the distance of the point from X axis दूसरी बार X को हम और क्या कोलते है it is also called EPSI SUM and the value of Y is called coordinate is case में जो X है वो 3 था और जो Y है वो 4 है this is the EPSI SUM and this is the coordinate of this point P with respect to these two axes now any point any point on X axis is of the form X, 0 and any point any point on Y axis is of the form 0, Y now let's try to understand understand this देखिए अगर मैं X axis पर यहां पर एक पॉइंट ले रहा हूं तो इस point के लिए मार्लों इस point का नाम है पॉइंट को लिखूंगा माइनस 3, 0 तो एनी पॉइंट ऑन X axis इस अप दा फॉर्म X, 0 similarly अगर मैं कोई पॉइंट Y axis पर ले रहा हूं तो उसके पॉइंट 0, Y के फॉर्म में होगा यानि X के value 0 हो जाएगी और Y के value जो भी उस point पर होगी पॉर एक्जामपल सपोज आई टेक दिस पॉइंट से सी अब क्योंकि यहां पर Y के value 5 है लेकिन X 0 है यहां हो जाएगा 0,5 similarly अगर मैं यहां पर कोई पॉइंट लेता हूं माल लिया D क्योंकि यह Y axis पर लाई कर रहा है और Y के value minus 2 है लेकिन X के value क्या हो जाएगी जीरो जीरो कॉमा माइनस टू तो एनी पॉइंट ऑन Y axis is of the form 0,Y इसके अलावा class 9 में हमने एक और चीज़ पढ़ी थी sign of coordinates उसको बद्वारा से recall कर लेते हैं माल लिया यह हमारा Cartesian plane है और यहां पर हमने यह दो एक्सेस ड्रॉप कर दी है X X dash this is origin this is Y Y dash now when we draw two mutually perpendicular lines in the plane it is divided into four parts चार पार्स में जाता है इन चार पार्स को हम कहते हैं quadrant these four parts are called quadrants the word is I write here quadrant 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 so these are four quadrants first second third four in the first quadrant both X and Y are positive in the second quadrant X is negative but Y is positive in the third quadrant both are negative X is negative Y is negative in the fourth quadrant X is positive and Y is negative these are the sign so thank you so much for watching this video please do like share and subscribe to my channel and also hit the bell icon thank you so much you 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 you